हेलो गाइज, रिदम लौ में आपका स्वागत है फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं PCSJ, Pre, Means और इंटरव्यू की सभी स्टेट्स के लिए गाइज, आप जिस किसी भी स्टेट्स के प्रिपेशन कर रहे हैं उसके लिए सबसे पहले important है slaybus आपके बास में slaybus होना ही चाहिए बिना slaybus के गाइज कोई benefit नहीं होता है हम hard work तो कर रहे हैं लेकिन किस direction में कर रहे हैं matter करता है ये तो एक सही direction में होना भी बहुत जरूरी है second चीज important है आपके पास होना चाहिए unsolved paper के questions किस तरह से पूछे जाते हैं बहुत बार questions repeat भी होते हैं तो वो भी आपके clear हो जाएंगे तो दोनों चीज़ों को ध्यान दें आज हम बात करने वाले हैं UP-PCSJ के लिए example है UP-PCSJ UP-PCSJ में prelims के दो paper होते हैं first होता है GS और second होता है law GS में 150 questions होते हैं और 150 marks का होता है law में भी 150 questions होते हैं बट होता है 300 marks का तो टोटल हो जाते हैं 450 marks guys लेकिन ये qualifying है main होता है mains और interview वही marks एड होते हैं अब देख लेते हैं GS का paper किस तरह से करना है friends जिस तरह से हम law का daily 5 minute करते हैं उसी तरह से हम GS का भी hashtag daily 5 minutes करेंगे जिसमें Monday Tuesday science होगा Wednesday Thursday history होगा Friday Saturday geography होगा geography के साथ ही हम eco को भी cover करेंगे और guys current affairs continue चलता रहेगा जिस तरह से Sunday को चलता है साथ में हम means के purpose से भी देखेंगे क्योंकि July तक का current affair हमारा complete हो चुका है अगर आपने नहीं देखा है तो guys playlist से आप देख सकते हैं and revision करते रहेगा अब हम बात कर लेते हैं law की law इसी तरह से चलता रहेगा friends Monday to Saturday चलता है तो वही रहेगा Monday to Saturday बट इसमें MPPCSJ, उत्राखन PCSJ, UPPCSJ और other state के भी subject को add कर देखेंगे तो जितने भी स्टेट के एक्जाम आएंगे आपका प्रीकस लेबस continue रहेगा current affairs आप कर ही रहे हैं guys अगर आपका English medium है तो दाहिंदू और PD आप continue करिएगा और अगर आपका Hindi medium है तो आप घटना चकर continue करिएगा friends and daily news paper पढ़ना ही है कोई भी medium हो अब हम बात कर लेते हैं friends means की क्योंकि pre हमारा complete हो चुका है current affairs भी, GSB और lobby continue चलता रहेगे, सारे subject होते रहेंगे सिर्फ 5 minutes देने से अब हम बात करते हैं means की friends means हम करेंगे alternate days पर जिससे हम पढ़ते भी रहें और साथ साथ continue भी रहें कि आपको एक दिन एक topic complete करना है next day हम उस question को देखेंगे और उसकी जो proper answer framing है वो cover करेंगे और वो topic भी पूरा पढ़ेंगे, इससे topic भी cover हो जाएगा जो previous year के question paper है वो भी आपके साथ में solve हो जाएगे और continue preparation भी रहेंगी सभी state के लिए इसी तरह हम GS, current affair और law तीनों चीज़े continue करेंगे अब हम बात कर लेते हैं test series की friends test series के लिए telegram group है आप वहाँ से join कर सकते है description box में आपको link दिया गया है वहाँ आपको एक link provide होता है guys हम monthly test करेंगे तो monthly आप test भी देते रहेंगे और आपको पता चलता रहेगा कि कैसी profession चल रही है कहाँ week है कहाँ need है कि हमें और पढ़ना है तो monthly test चलता रहेगा telegram पर आपको link मिलता है जिसके through आप exam test देंगे आपको इसको कोई payment नहीं करना है friends free test है सभी के लिए अब हम बात कर लेते हैं interview की friends free और means के साथ ही interview की profession होती है अलग से नहीं होती है कि जो भी topic आ रहा है कि ये important interview के लिए ये complete कर लेते हैं क्योंकि interview होता है guys आपका personality test वो आपकी knowledge नहीं check करते हैं आपकी personality देखते हैं तो continue रहिएगा क्योंकि अभी से personality develop होगी सिर्फ 4-5 दिन में या 1 month में interview की preparation नहीं होती है friends वो आप सिर्फ mock practice कर सकते हैं personality starting से होती है starting से आपको build करनी पड़ेगी के चीज़े आपकी clear हो आप mirror में देखके भी ये चीज़ clear कर सकते हैं friends interview के लिए आप continue करिएगा कि हमें positive रहना है अगर आपको आता है तो हमें answer देना है clear और daily आप mirror में देखकर एक topic बोलिएगा easily जो पूछे जा चुके हैं interview के questions तो वो आपके cover होते रहते हैं mirror में देखने से friends एक personality develop होती है कि आप दूसरे के सामने present कर रहे हैं वो चीज़ clear होगी और आपके study continue रहेगी focus करिएगा newspaper पर friends very very important है newspaper इससे आपका pre means interview तीनों चीज़े depend होती है तो यह से cover होता रहेगा and guys continue करेंगे classes पढ़ते हैं आज के according thank you guys bye bye share with all कोई भी question है आप हमें comment कर सकते हैं thank you